Gamca मेडिकल कराने जा रहे हैं लेकिन श्योर नहीं है कि फिट आएगा कि नहीं, या फिर आपको जो है चेस्ट में दिक्कत है, किसी भी चीज़ का दाग हो सकता है, या फिर आपको वीडीआरएल प्रॉब्लम है, या फिर आपको बचपन में टीबी हुई थी, टीबी ख़त्म हुई है, या फिर दोस्तों आपको माइक्रोफिलेरिया है, या फिर दोस्तों आपको हेपेटाइटिस सी है। और इन सब मौजू के बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में सवाल का जवाब दूंगा, प्लस उनकी रेमेडी बताऊंगा कि कैसे आप जो है मेडिकल को अपने पास कर सकते हैं, प्लस मैं उसके अलावा आपको तरीका बताऊंगा कि अगर आप इनकेस फेल हो जाते हैं तो आपको क्या करना चाहिए। तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा, पूरा देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ। और दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं और गल्फ से रिलेटेड कोई भी जानकारी पाना चाहते हैं, जॉब पाना चाहते हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और मैं अपने मुस्लिम व्यूवर से गुजारिश करना चाहता हूँ कि प्लीज़ दोस्तों नमाज़ पढ़ना शुरू करें। वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ और दोस्तों कि अगर आपको कतर, दुबई, सऊदी का आज़ाद वीज़ा, जॉब वीज़ा या विजिट वीज़ा चाहिए, या इमिग्रेशन कराना है किसी भी मुल्क के लिए, या ऑफर लेटर चेक कराना है, या तो ये मेरा दिया हुआ नंबर है, इस पर आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपकी बारी आने पर आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा और ये एक पेड सर्विस है। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि आज मैं आपको फुल इन्फॉर्मेशन दूंगा Gamca मेडिकल से रिलेटेड, चाहे वो ओमान हो, सऊदी हो, कुवैत हो, बहरीन हो, आपको जाना जो gcc कंट्री होती हैं, आपको कराना है अपना Gamca मेडिकल और उसमें आपको श्योर नहीं है, दिक्कत आएगी, या फिर जो है आपको आ, क्या उपाय है चेस्ट एक्सरे सही करने का, या फिर दोस्तों ब्लड की बीमारी का क्या उपाय है, माइक्रोफिलेरिया का क्या उपाय है, माइक्रोफिलेरिया की क्या दवाएं हैं। तो दोस्तों जो सबसे पहली चीज़ है वो ये है कि अगर आप लोग जो है Saudi, Oman, Bahrain, Muscat, Qatar, Dubai या कहीं पे भी जाना चाहते हैं गल्फ़ कंट्री में, तो दोस्तों जो उसके लिए आप सबसे पहले क्या करें कि आप अपना एक प्री मेडिकल करवा लें। जी हाँ दोस्तों, प्री मेडिकल करवा लें, बारह सौ रुपये, हज़ार रुपये उसकी फ़ीस होती है। आप किसी भी अच्छे रिनाउंड क्लिनिक से करवा लें, उसके में आपको पता चल जाएगा एग्जैक्ट कि क्या आपके ब्लड में और चेस्ट में कोई दिक्कत है। अगर इन केस दिक्कत होती है तो वो आप दवा खा लें, अगर वो दवा नहीं खा सकते हैं या फिर आपको अपना प्री मेडिकल नहीं कराना है, या फिर दोस्तों आपने कराया हुआ है, आपकी रिपोर्ट जो है एक बार आपको डॉक्टर ने दवा दी है, तो इन सब सूरत हाल में आप क्या कर सकते हैं, उसकी रेमेडी क्या है। तो दोस्तों देखिए, जो सबसे पहली चीज़ है कि मैं आज बात करूंगा ब्लड में इन्फेक्शन की। तो ब्लड में भी इन्फेक्शन कई तरीके का होता है, जैसे वीडीआरएल बढ़ जाता है, या फिर डायबिटीज़ ज़्यादा आ जाती है, या फिर दोस्तों ऐसा होता है कि आपको माइक्रोफिलेरिया निकल आया या हेपेटाइटिस सी निकल आया। तो इन सब सूरत हाल में देखिए, तो सबसे पहली चीज़ है कि हेपेटाइटिस सी हो गया, उसके अलावा दोस्तों आपका वीडीआरएल ज़्यादा आ गया या डायबिटीज़ ज़्यादा आ गया। तो रही बात हेपेटाइटिस सी की, तो इसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते कम करने के लिए, इस सूरत हाल में आप नहीं जा पाएंगे, आपको लाजिम है कि सेटिंग करानी पड़ेगी मेडिकल की। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपको डायबिटीज़ है या वीडीआरएल ज़्यादा है तो आप लोग इनको नॉर्मल लेवल पे ला के अपना के बाद आप जो है फिर से देंगे और आपको कुछ दिन जो दवा दी जाएगी वो दवा खाने के बाद आप जो है इसमें वीडीआरएल और डायबिटीज़ को लोअर करके मेडिकल पास होकर जा सकते हैं। रही बात दोस्तों माइक्रोफिलेरिया की, तो मैं आपको बता देता हूँ कि माइक्रोफिलेरिया की जांच कुवैत के मेडिकल के लिए होती है। और दोस्तों माइक्रोफिलेरिया को जो कम करने की दवाएं हैं उसमें बहुत टाइम लगता है, बहुत सी दवाएं। देखिए मैं डॉक्टर नहीं हूँ इसीलिए मैं आपको दवा नहीं बता सकता हूँ। तो ये आप कर लें कि आप जो कोई डॉक्टर को दिखा लें अपने आसपास वाले को और उससे दवा लेके खा लें, और ये दवा लेने के बाद ही आपका माइक्रोफाइलेरिया भी ठीक हो जाएगा चार छः महीने में, और फिर आप लोग कुवैत का मेडिकल पास हो जाएंगे। इन केस आपके पास टाइम नहीं है और कुवैत का मेडिकल में सेटिंग करानी है माइक्रोफाइलेरिया की, तो वो भी ऑप्शन अवेलेबल है। जैसे मैंने आपको बताया कि मेरा दिया हुआ नंबर है, इस पर आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। उसके अलावा आप दोस्तों हम लोग बात करते हैं जो मेन मुद्दा होता है मेडिकल फेल होने का, जिसका नाम है चेस्ट एक्सरे। जी हाँ दोस्तों, चेस्ट एक्सरे की क्या सच्चाई है, क्या यहाँ से आप लोग निकल गए सेटिंग करा के तो वहाँ पे जाके आपको कराना पड़ेगा कि नहीं, वापस तो नहीं आ जाएंगे, तो इन सब की क्या सच्चाई है। तो दोस्तों देखिए, जो सबसे पहली चीज़ है वो सूरत हाल में मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप लोग जो है मेडिकल में फ़ेल हो रहे हैं या आपको डर है कि आपके चेस्ट में स्पॉट है टीबी का, निमोनिया का, या बलगम फंसा हुआ है या खांसी हुई थी उसका स्पॉट रह गया है, तो इस सूरत हाल में दोस्तों जो मैं सबसे पहली चीज़ है वो मैं ये बता देता हूँ कि टीबी का और जो है आपका निमोनिया का, ये दो दाग ऐसे हैं जो कि नहीं जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये दो दाग नहीं जाते हैं, बाकी के दाग चले जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे कफ का दाग है, या फिर दोस्तों आपको अभी कोरोना हुआ था, कोरोना में भी थोड़ा सा चेस्ट का एक्सरे बदल जाता है, ठीक है, और ये सब दाग चले जाते हैं। तो इस सूरत हाल में चले जाने के लिए आप जो घरेलू नुस्खा है वो कर सकते हैं कि दही और केला खा लें। दही केला खाने के बाद मिक्स करके वो जो है खाने के बाद आप चौबीस घंटे के बाद अपना मेडिकल कराएं तो आपको दिक्कत नहीं होगी। ऐसा बहुत से लोगों का टेस्टेड उपाय है। या फिर दोस्तों जो है दो दिन पहले से नारियल पानी पिए, नारियल पानी पीने से जो है आपका जो कफ का या चेस्ट में जो है खांसी का जो दाग है या कोरोना के जो दाग है वो मिट जाते हैं, वो उससे आपको फिर प्रॉब्लम नहीं होगी, वो एकदम माइनर कर देता है उन दागों को। लेकिन दो दिन आपको इसका सेवन करना पड़ेगा, दही केले का और नारियल पानी का। ये करने के बाद ही आप लोग का चेस्ट एक्सरे क्लियर आएगा। अगर इन केस मान लीजिए अब आप फेल हो चुके हैं चेस्ट एक्सरे की वजह से और जो है डॉक्टर ने आपकी रिपोर्ट ऑनलाइन नहीं करी है, तो उस सूरत हाल में दोस्तों आप जो है मेरे नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैं आपको सेटिंग में मदद कर सकता हूँ। किसी भी मुल्क की, कतर और दुबई को छोड़ के किसी भी मुल्क की सेटिंग हो जाएगी, चाहे वो यूरोपियन कंट्री क्यों ना हो, उसमें आपको मुश्किल नहीं होगी। उसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आपको मान लीजिए ये डाउट है कि अगर आप यहाँ से सेटिंग करा के निकल गए और जो है वहाँ पे भी तो एक्सरे होता है, वहाँ पे भी ब्लड होता है, तो वहाँ से वापस आएंगे कि नहीं, तो उस सूरत हाल में मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप लोग यहाँ से सेटिंग करा के गए तो आप वहाँ से वापस नहीं आएंगे। अगर आपको टीबी है तभी आप वापस आएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको जो टीबी है वो एक्टिव टीबी है, जी हाँ, दो तरह की टीबी होती है, एक होती है कि भाई बचपन में हुई ठीक हो गई, और दूसरी होती है कि अभी है और उसकी आप सेटिंग करा के निकल गए। तो पहली चीज़ है कि इंडिया ही में सेटिंग नहीं होगी, और दूसरी चीज़ ये है कि इन केस अगर आप जो है सेटिंग करा के निकल जाते हैं तो आपको वापस वहाँ से भेज दिया जाएगा, आप वहाँ पर रुक नहीं पाएंगे, सिर्फ टीबी के केस में। बाकी कोई भी केस वाला आदमी वापस नहीं आता है, इस चीज़ का ध्यान रखें। क्योंकि दोस्तों जो बाहर मेडिकल होता है वो इतना डीप मेडिकल नहीं होता है। वो यहाँ पे जो ब्लड टेस्ट होता है वो सिर्फ आपके ग्रुप के लिए होता है, ब्लड ग्रुप के लिए होता है जिससे आपकी आईडी बनती है, और जो आपका चेस्ट एक्सरे होता है वो ये देखने के लिए होता है कि आपको टीबी है कि नहीं। इस दो सूरत वहाँ पे टेस्टों के अलावा तीसरा कोई भी टेस्ट इंटरनल नहीं होता है। जी हाँ दोस्तों, तो अगर आप लोग यहाँ से सेटिंग करा के जाएंगे तो वापस आने की कोई भी चांस नहीं है। ये आप समझ लीजिए कि बस टीबी वाला आदमी ना सेटिंग कराए ना सेटिंग करा के जाए, क्योंकि उसको वहाँ से लाजिम भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों इसके अलावा आपका कोई भी डाउट हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं मेरे दिए हुए नंबर पे। आपकी बारी आने पे आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। मैं मिलूंगा आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें, अपनी फैमिली का ख्याल रखें और जो है मेरी वीडियो देखते रहें। Take care, good bye.